और बात करते हैं ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी का बड़ा एक्शन देखने को मिला है। 6 अवैध यूनिपोल पर 30 लाख रुपए का जुर्माना, अवैध यूनिपोल पर 5-5 लाख रुपए का जुर्माना, एक हफ्ते में जुर्माना जमा करने के आदेश, जुर्माना नहीं देने पर RC जारी होगी। Shri Ram global school, Yatharth super speciality hospital, Sawaria bank Chawl, Delhi world public school, Apex eyes and IVF centre और सुमी राम साई रिटेल्स शामिल है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी का ये बड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है, जहां पर बताया जा रहा है कि 6 अवैध यूनिपोल पर 30 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है और अवैध यूनिपोल पर 5-5 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। हालांकि एक हफ्ते में जुर्माना जमा करने के आदेश दिए गए हैं और जुर्माना नहीं देने पर RC जारी होगी। सहयोगी हिमांशु हमारे साथ जुड़ गए। हिमांशु, ये बहुत बड़ा एक्शन देखने को मिल रहा है नोएडा अथॉरिटी की तरफ से।
देखिए, जाहिर तौर पे चांदनी आपको बता दें, क्योंकि शहर की शोभा खराब होती है, सुंदरता कम होती है और अवैध पोल जो लगे हुए हैं उससे खतरा भी रहता है। लिहाजा इस तरीके के पोलों को अब चिन्हित करके कार्रवाई की जा रही है। शुरुआती तौर में ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी द्वारा 6 ऐसे पोल थे जहां पर अवैध रूप से होर्डिंग्स लगी हुई थी, लिहाजा वहां पर कार्रवाई की गई और न सिर्फ कार्रवाई की गई, उन्हें हटाया गया, बल्कि जुर्माना भी लगाया गया 5-5 लाख रुपए का। और ये स्पष्ट मैसेज दिया गया है कि अवैध होर्डिंग्स अगर लगाई जाएंगी तो जुर्माने की कार्रवाई होगी। साथ ही जो सीईओ ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी है उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि अगर एक हफ्ते के अंदर ये पैसा जो है वसूली नहीं होती है, जमा नहीं किया जाता जुर्माना, तो आने वाले वक्त में RC भी जारी करके कार्रवाई की जा सकती है। लिहाजा एक बड़ी कार्रवाई के रूप में देखा जा रहा है। शुरुआती तौर में ये कार्रवाई शुरू की गई और बताया जा रहा है कि आगे भी इस तरीके का एक्शन ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी द्वारा जारी रहेगा। जी।
बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। सीएम योगी आदित्यनाथ आज आजमगढ़ के दौरे पर रहेंगे, जहां पर जहानगंज के अकबेलपुर में निर्माणाधीन महाराजा सुहेलदेव विश्वविद्यालय के निर्माण कार्यों के निरीक्षण करेंगे और इसके साथ ही विकसित भारत संकल्प यात्रा के कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ आज वाराणसी के दौरे पर रहेंगे, जहां पर सीएम योगी पीएम मोदी के काशी दौरे से जुड़ी तैयारियों का जायजा लेंगे। इसके साथ ही विकसित भारत संकल्प यात्रा में भी शामिल होंगे। वहीं पर सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों से सीएम योगी संवाद भी करेंगे।
बलिया में हरियाणवी डांसर सपना चौधरी का बयान, उन्होंने कहा है कि सीएम योगी के कार्यकाल में यूपी में बड़ा बदलाव हुआ है। भले यूपी में शो करने में डर लगता था पहले, लेकिन पहले यूपी में विवाद खड़ा हो जाता था। अब यूपी में दंगे फसाद विवाद नहीं है, अब यूपी सुरक्षित महसूस करती हूँ। और आपको बताते चले कि सपना चौधरी दादरी मेले में शिरकत करने के लिए पहुंची हुई थी और वहीं पर हरियाणवी डांसर ने ये अपना बयान दिया है। तो देखिए क्या कुछ कहा है सपना चौधरी ने। उन्होंने कहा है कि सीएम योगी के कार्यकाल में यूपी में बड़ा बदलाव हुआ है। पहले यूपी में शो करने में डर लगता था, पहले यूपी में विवाद खड़ा हो जाता था। यूपी में दंगे फसाद और विवाद नहीं है और यूपी में मैं सुरक्षित महसूस करती हूँ।
आती हैं आप यूपी, जो हरियाणा से आप यूपी में आती हैं, जो योगी का शासनकाल है।
जी, जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
जी सर, योगी कैसे लगते हैं आपको?
योगी बहुत अच्छे लगते हैं। अब मैं ऐसा तो बोल नहीं सकती, ऐसा कौन बेवकूफ़ है जो बोलेगा योगी अच्छे नहीं लगते।
शासनकाल उनका कैसा है?
बहुत अच्छा है, क्योंकि मैं पहले जब यूपी में मैंने शो किए हैं तो मैंने काफ़ी विवाद देखे हैं यूपी में, शो शो पर भी बहुत विवाद देखे हैं एटलीस्ट। लेकिन अब मैं जब यूपी में एंटर करती हूँ तो मुझे बड़ा सेफ फील होता है। तो ऑफ कोर्स बहुत अच्छा शासन।
यूपी में आती हैं आप यूपी, जो हरियाणा से आप।
जी, जी।
गोंडा रेलवे स्टेशन पर से गुजर रही गोरखधाम एक्सप्रेस ट्रेन से एक महिला नीचे गिर गई है, जिसके बाद उसका पैर ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच फंस गया। RPF head constable Ramsundar Jaiswal ने तुरंत महिला को खींच लिया और उसकी जान बचा ली। अमेठी में स्कूल से घर जा रहे साइकिल सवार छात्र को तेज रफ्तार ट्रॉले ने टक्कर मार दी है। हादसे में छात्र की मौके पर दर्दनाक मौत हो गई है। हादसे के बाद बड़ी संख्या में परिजन और ग्रामीण मौके पर इकट्ठा हो गए और हंगामा करने के बाद सड़क जाम करके प्रदर्शन शुरू कर दिया है। हादसे और सड़क जाम की सूचना मिलते ही थानों की फोर्स मौके पर पहुंची। ग्रामीणों को समझा बुझाकर सड़क खाली करवाने का प्रयास किया गया। परिजनों का आरोप है कि बच्चे के शव को लेकर पुलिस चली गई और विरोध करने पर लाठी चार्ज किया। हादसे के बाद ट्राले को छोड़कर भाग रहे चालक को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पूरा मामला महाराजपुर गांव का है।
पहले जानत रहे जानते क्या, हमहू जानत रहे जानते क्या। ओकर महतारी आई, वो अपन जो रोवत रहने ठाई, वो अपन लड़का उपाई गवा। तो हमार पतवा जब आई इनका वही ठाई देखी तो कहा कि अरे काकी हमार धोनी। तो हम कहा कहाँ एमू पठे रहू, तो कहीं वह वैसे निकासर रहने बस्तवा बहाई के तुरंत भाग के आवा साइकिल लेके। तो हम कहे साइकिल लेके आवा कहीं, हाँ। तब वह जानी जाना भवा साइकिल चीन्हा गवा और तुरंत कपड़वा देखे चीन गए।
आगे भी खबरें जारी है, रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए।
जन्मभूमि ममपुरी सुहावनी, उत्तर दिशि बह सरजू पावनी।
अयोध्या करोड़ों की आस्था का केंद्र, भव्य राम मंदिर का दिव्य स्थल। इस पुण्य भूमि पर होगा सबसे बड़ा उत्सव, सबसे बड़े चेहरों के साथ। अयोध्या में तय है श्री राम महापर्व 16 दिसंबर, सिर्फ News18 उत्तर प्रदेश उत्तराखंड पर।